Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, Qatar में Indian Navy से रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। आठ Indian Navy के फॉर्मर सोल्जर्स Qatar की जेल में बंद हैं और इन सोल्जर्स की गलती क्या है नहीं मालूम, इल्ज़ाम क्या है नहीं मालूम, लेकिन कल शाम को ही हमें verdict पता चला कि इन सभी सोल्जर्स को ना मौत की सज़ा सुनाई गई है। सही सुन रहे हो आप, आठ फॉर्मर इंडियन सोल्जर्स को Qatar में मौत की सज़ा सुनाई गई है। Indian government ने कहा कि वो कंप्लीटली Qatar के डिसीजन को लेकर शॉक है। जैसा कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कहा है कि हम आगे के डिटेल्स का इंतजार कर रहे हैं। Ministry of external affairs completely उनके फैमिली के मेंबर्स और लीगल टीम के साथ कांटेक्ट में है। हम सभी कानूनी रास्ते ढूंढ रहे हैं ताकि उन सोल्जर्स को वापस दोबारा India लाया जाए। Indian government आगे verdict को भी उठाएंगी। तो अब ये कहानी कैसा शुरू हुई, कैसे ये सोल्जर्स Qatar की जेल में कैद हो गए और वो भी ऐसे देश में कैद हुए जहां इस case के बारे में इतनी कम जानकारी है, मतलब प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है। ये लोग बहुत ही महीने पहले कैद हुए थे, लेकिन आज हमें मालूम हो रहा है। पहले तो देखिए, ये आठ फॉर्मर सोल्जर्स एक डिफेंस कंपनी में काम करते थे। इसका नाम था अल दारा ग्लोबल टेक्नोलॉजीज था, जो कि ओमान एयरफोर्स का एक रिटायर्ड स्क्वाड्रन लीडर के ओनर का था। इस कंपनी के दो वेबसाइट्स थी, एक अरेस्ट से पहले और दूसरी अरेस्ट के बाद। पुरानी वेबसाइट पर कंपनी ने Qatar के नेवी के साथ लेन देन करने की बात की, लेकिन नई वेबसाइट पर, न्यू वेबसाइट पर ये बातचीत नहीं हो रही है। मैं जहां तक समझता हूँ ये थोड़ा सा मतलब अजीब दिख रहा होगा आपको और मैं को, क्योंकि यहाँ कुछ ना कुछ ना यार गलती हुई होंगी कंपनी से रिलेटेड या फिर या फिर डिफेंस सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ ना कुछ हुआ होगा। यहाँ पर प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है, कुछ नहीं बोल सकते। लेकिन ये आठ लोग पिछले साल थर्टी अगस्त को रात में अरेस्ट हो चुके थे और उन्हें स्टेट सिक्योरिटी ब्यूरो ने पकड़ लिया था, जो Qatar की स्पाइंग एजेंसी है। इंडियन एम्बेसी को इस अरेस्ट के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया। ये फिर भी गाइस बहुत अजीब दिख रहा है। थर्टी सितंबर को इन सोल्जर्स को अपनी फैमिली के साथ फोन करने की परमिशन मिलती है, यानी कि एक महीने बाद फोन करने की परमिशन मिलती है। और कुछ ही दिन बाद ही इंडियन एम्बेसी को इस case के बारे में पता चला। थर्ड अक्टूबर को एक इंडियन डिप्लोमेट को उनसे मिलने का मौका दिया जाता है। पिछले साल के अंत तक एक और एक कॉन्सुलर एक्सेस दिया जाता है और इस साल की शुरुआत में ट्रायल्स शुरू हो चुकी थी। पहली सुनवाई में ट्वेंटी नाइन मार्च को हुई थी और सबसे हाल ही की सुनवाई थर्ड अक्टूबर को हुई थी। Indian government ने इसे कंफर्म किया है और ये भी कंफर्म किया कि verdict इस महीने का भी लास्ट verdict हो सकता है, इसके बाद शायद कोई भी verdict नहीं होगा, सब फाइनल होगा। थर्ड अक्टूबर को सातवीं सुनवाई हुई थी। Indian government कोर्ट प्रोसीडिंग को क्लोजली फॉलो कर रही है, मॉनिटर कर रही है, जिसे कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस भी कहा जाता है। इंडियन एम्बेसडर ने उनसे मिलने की भी कोशिश की है और डिप्यूटी चीफ ऑफ कमीशन ने भी मुलाकात की। आठ फॉर्मर सोल्जर्स को कोर्ट में कानूनी मदद दी जा रही है। इसका मतलब Indian government को ये इल्ज़ाम पता है, तो फिर पब्लिक को ये क्यों नहीं बताया जा रहा है? तो मतलब कुछ ना कुछ होगा इसलिए नहीं बताया जा रहा है। और सोल्जर्स के फैमिली के हिसाब से उनको भी इस इल्ज़ाम का पता नहीं है। Indian government के हिसाब से उन्हें चार्जेस का पता है, लेकिन पब्लिक और उनके परिवार को अभी तक इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है। इस केस को लेकर डिप्लोमेटिक प्रॉब्लम्स जारी है। India Qatar के बीच मजबूत डिप्लोमेटिक रिलेशंस के बावजूद भी ना इस मामले का हल अब तक नहीं निकल पा रहा है। रिपोर्ट के हिसाब से India ने Qatar के अमीर को 2015 में बुलाया था, लेकिन Doha से कोई भी जवाब नहीं आया। बाद में पीएम मोदी जी ने 2016 में Qatar को विजिट किया था। इस केस को सुलझाने के लिए अब India को बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल सपोर्ट की ज़रूरत है। Qatar के लॉ के हिसाब से Qatar अमीर के पास पावर है कि वो प्रिजन्स को माफ़ कर सकते हैं। तो अगर इंडियन अथॉरिटीज़ Qatar अमीर के साथ कांटेक्ट करती है तो काम बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन अगेन ये सब Indian government पर डिपेंड है, Qatar अथॉरिटीज़ पर डिपेंड है। आगे क्या अपडेट्स आती है देखना। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखी तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much and God bless you all.